आज अब उद्धाबी में आप लोगों ने नया इतिहास रच दिया आप लोग युईएई के कोने कोने से आए और भारत के भी अलग-अलग राज्यों से आए लेकिन सबके दिल चुड़े हुई है इस अइतिहासिक स्टेडियम में हर धडकन कह रही है भारत युईएई दोस्ती जिन्दाबार हर सांस कह रही है भारत युईएई दोस्ती जिन्दाबार और अवाज कह रही है भारत युईए पस इस पल को जी लेना है जी भर करके जी लेना है आज वो यादें बटोर लेनी है जो जीवन भर आपके साथ रहने वाली है जो यादें जीवन भर मेरे साथ भी रहने वाली है मेरे भाईयों और भेनों मैं आज अपने परिवार के सदस्यों से मिलने आया हूँ समंदर पाग जिस देश की मिट्टी में आपने चन्म लिया मैं उस मिट्टी की खुश्बू आपके लिए लेकर आया हूँ मैं संदेश लेकर आया हूँ आपके एक सो चालीस करोर भारतिय भाई भेनों का और यह संदेश है कि भारत को आप पर गर्व है आप देश का गवरव है भारत इस प्रावड आप यू भारतम निगंड़े औरतो अभिम्मा निकुन्नो उंगलै पारतो भारतम पेरू मै पड़ गिर्दो भारता निम्मा बग्ये हैं मे पड़ुत दे मी पई भारत देशम गर्विस्तों दे एक भारत स्रेश्ट भारत की सुंदर तस्वीर आपका ये उत्सा आपकी आवाज आज अब उधाविके आजबान के पार जा रही है मेरे लिए इतना आशिरवाद ये अभिभूत करने वाला आप समय निकाल कर यहां आए मैं आपका बहुत बहुत आभारी होएं साथियों आज हमारे साथ Minister of Tolerance His Excellency से एक नाहयान भी मोजूद है वो भारतिय समुदाय के अच्छे मित्र और सुबचिन तक है भारतिय समुदाय के प्रती उनका स्थे सराहनिया है आज इस सांदार आयोजन के लिए मैं अपने ब्रदर His Highness शेख महमद बिन जायद जी का भी आभार व्यक्त करता हूं गर्म जोशी भराय समारो उनके सहीयोग के बिना संभव नहीं था उनकी आत्मियता मेरे प्रती उनका अपनत्व मेरी बहुत बड़ी पुझी है मुझे 2015 की अपनी वो पहली यात्रा याद है तब मुझे केंद्र सरकार में आये पहुत अर्सा नहीं बिताता तीन दसक के बाँ किसी भारतीय पियम की कि पहली UAE यात्रा थी डिप्लोमसी की दुनिया भी मेरे लिया नहीं थी तब एर्पोर्ट पर मेरा स्वागत करने के लिए तब के क्राउन पेंस और आज के प्रसिडेंट अपने पांच भाईयों के साथ एर्पोर्ट आये थी वो गर्म जोशी उन सभी की आँखों में वो चमक मैं कभी भी भूल नहीं सकता उस पहली मुलाकात में मुझे ऐसा लगा जैसे मैं किसी अपने करीबी के घर आया वह वो भी एक परिवार के तरह मेरा सदकार कर रहे थे लेकिन साथियों वो सदकार सिर्फ मेरा नहीं था सदकार वो स्वागत एक सो चालीस करोड भारतियों का था वो सदकार यहां युएई में रहने वाले प्रत्य भारतिय का था साथों एक वो दिन था और एक आज का ये दीन है दस वर्सों में ये युएई की मेरी साथमी यात्रा है ब्रदर सेख महमद बिन जायत आज भी मुझे एरपोर्ट पर रिसीव करने आये थे उनकी गर्म जोशी वही थी उनका अपना पन वही था और यही बात उन्हें खास बना देती है साथियों मुझे खुशी है कि हमें भी चार बार भारत में उनका स्वागत करने का आउसर मिला है कुछ दिन पहले ही वो गुजरात आये थे तब वहां लाखों लोग उनका आभार व्यक्त करने के लिए सड़क के दोनों तरफ जमा हो गए थे आप जानते हैं कि आभार किसलिए आभार इसलिए क्योंकि वो जिस तरह युएई में आप से भी का ध्यान रख रहे हैं वो जिस तरह आपके हीतों की चिंता करते हैं वैसा कम ही देखने को मिलता है इसलिए उन्हें धन्यवाद बोलने के लिए वो सहरे लोग घरों से बाहर निकल आए थे साथ क्यों ये भी मेरा सवभाग्य है कि वे ने मुझे अपने हागे सिविलियन एवोर्ड ये सम्मान भी सिर्फ मेरा नहीं है बलकि करोडों भारत वासियों का सम्मान है आप सभी का सम्मान है मैं जब भी मेरे ब्रदर सेख महबत बिज्यायद से मिलता हूं तो वो आप सभी भारतियों की बहुत प्रसोंसा करते हैं वो युएई के विकास में आपकी भुमिका की तारीप करते हैं इस जायद स्टेडियम से भी भारतियों के पसीने की खुश्बू आती है मुझे खुशी है कि हमारे अमीरात के साथ्यों ने भारतियों को अपने दिल में जगदियें अपने सुख दुख का साजेदार बनाया है समय के साथ ये रिष्टा दिनों दिन और मजबूत होता जा रहा है और इसमें भी प्रदर सेख महबद बिंजायत की बड़ी भुमिका आपके प्रति वो कितनी सम्वेदन सिल्टा से भरे हुए है वो मुझे कोविड के दौरान भी दिखा तब मैंने उन्हें कहा था कि हम भारतियों को वापस लाने की विवस्ता कर रहे हैं लेकिन उन्होंने मुझे बोल दिया कि मैं बिल्कुल चिंता न करूँ उन्होंने यहां भारतियों के इलाज के लिए वैक्सिनेशन के लिए हर तरह के इंतज़ाइं किये उनके यहां रहते मुझे वाकई कोई चिंता करनी भी नहीं पड़ी मैं आप सबके प्रति उनका यह असीम प्रेम हर पल अनुभवता हूँ और इतना ही नहीं जब साल 2015 में उनके सामने आप सबकी और से यहां अबुधाबी में एक मंदीर का प्रस्ताव रखा तो वो तुरंट एक पल भी गमाए बिना उन्होंने हां कह दिया और उन्होंने यहां तक कह दिया जिस जमीन पे तुम लकीर खींत लोगे वो मैं दे दूंगा और अब अबुधाबी में यह भव्य दिव्य मंदीर के लोकारपन का एतिहासिक समय आ गया साथियों भारत यही की दोस्ती जितनी जमीन पर मजबूत है उतनाही उसका परचम अंतरिश में भी लहरा रहा मैं इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में छे महिने बिताने वाले पहले अमिरात के एस्ट्रोनोट सुल्तान अल्म नयादी को भारत की तरप से बधाई देता हूँ उन्होंने इंटरनेशनल योगा डे और इंडिपंडनेस दे पर भारत को स्पेस से सुपकामराय बेजी इसके लिए भी मैं उन्हें धन्यवाद देता हूँ साथ क्यों आज 21 सदी के इस तीसरे दसक में भारत और युएई का रिष्टा एक अभूत पुर्व उन्चाई पर पहुंच रहा है हम एक दूसरे की प्रोग्रेस में पार्टनर है अमारा रिष्टा टैलेंट का है इनोवेशन का है कल्चर का है बीते समय में हमने हर दिशा में अपने समंदों को नई उर्जा दिये हम दो दोनों देश साथ मिलकर चले हैं साथ मिलकर आगे बड़े आज विये ही भारत का तीसरा बड़ा ट्रेड पार्टनर है आज विये ही साथवा बड़ा इन्वेस्टर है हम दोनों देश ease of living और ease of doing business दोनों में बहुत अधिक सायोग कर रहे हैं आज भी हमारे बीच जो समझोते हुए हैं वो इसी commitment को आगे बढ़ा रहे हैं हम अपने financial system को integrate कर रहे हैं technology और innovation के शेत्र में भी भारत और विये की partnership लगातार मजबूत हो रही है साथियों community और culture के समंदों के मामले में तो भारत विये ने जो हासिल किया है वो दुनिया के लिए एक model है बाशाओं के स्थर पर दोनों देशों में कितनी नजदीकी है ये भी मैं अपने अमिरात के साथियों को जरूर बताना चाहता हूँ मैं अर्भी में कुछ वाक्य बोलने का प्रयास कर रहा हूँ अलहिंद बल इमारात बिकलम अल्जमान बल किताब अदुनिया नकुत्व हिसाबली मुस्तकलब अब्दल वस्दाका बहिना अलहिंद भल इमारत हिया सर्वतना अल्मुस्तराका फिल हकीका नहनू फि बदया साइदाली मुस्तकबल जईदा मैंने अर्भी में बोलने की कोशिश की है अगर उच्चारण में कुछ गल्टी हो तो मैं अपने व्येई के साथियों से माफी जुरूर माँगूंगा और जिने समझ नहीं आया कि मैंने क्या कहा है उन्हें मैं इसका अर्थ भी समझा रहा हूं जो मैंने अर्भी में कहा उसका अर्थ है भारत और व्येई वक्त की कलम से दुनिया की किताब पर एक बहतर भाग्य का हिसाब लिख रहे हैं भारत और व्येई की दोस्ती हमारी साजा दौलत है हकीकत में हम अच्छे भविश्य की बहतरीन शुरुआत कर रहे हैं अब आप सोचिए कलम, किताब, दुनिया, हिसाब, जमीन ये हिंदुस्तान में कितनी सहजता से बोले जाने वाले शब्द है और ये शब्द वहां कैसे पहुँचे हैं यहां गल्फ के इस छेत्र से हम दोनों देशों का नाता सेंकडों हजारों वर्ष का और भारत की कामना है कि ये ऐसे ही दिनों दिन और मजबूत होता रहे साथियों मुझे बताया गया कि हां स्टेडियम में इस वक्त सेंकडों की संक्या में स्टुडेंट भी आये आज ये ही में मोजूद भारत की स्कुलों में ऐसे सवाल लाग से अधिक स्टुडेंट पढ़ रहे है ये युवा साथी भारत व्येई की समुरुद्ध के सार्थी बनने जा रहे है ब्रदर हीज हाइनेस सेख मुहमत बिन जायत के सपोर्ट से पिछले मैने ही आईटी देली के अबुधाबी केमपस में मास्टर्स को शुरू हुआ है कुबई में नया सेंट्रल बॉर्ड अफ सेकेंडर एजुकेशन CBSC का ओफिस भी जल्द ही खुलने वाला है मुझे विश्वास है कि ये समस्तान यहां भारतिय कम्यूनिटी को पेस्ट एजुकेशन देने में और मदद करेंगे साथियों आज एक एक भारतिय का लक्ष 2047 तक भारत को विख्षित राष्ट बनाने का है दुनिया का वो देश जिसकी अर्थववस्ता बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है वो देश कौन सा है हमारा भारत दुनिया का वो देश कौन सा है जो स्मार्ट फॉन डेटा कंजूम करने में नंबर वन है दुनिया का वो देश कौन सा है जो ग्लोबाल फिंटेक एरॉप्शन रेट में नंबर वन है हमारा भारत दुनिया का वो देश कौन सा है जहां सब से जादा मिल्क प्रोडक्शन होता है हमारा भारत दुनिया का वो देश कौन सा है जहां इंटरनेट यूजर्स के मामले में नमबर दो पर है हमारा भारत दुनिया का वो देश कौन सा है जो दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल मनुफेक्टरर है हमारा भारत दुनिया का वो देश कौन सा है जहां दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्ट अप इको सिस्टिम है हमारा भारत दुनिया का वो देश कौन सा है जो अपने पहले ही प्रयास में मंगल तक पहुच गया हमारा भारत दुनिया का वो देश कौन सा है जिसने चंद्रमा के साउथ पोल पर अपना जंडा गाड़ दिया है हमारा भारत दुनिया का वो कौन सा देश है जो एक बार में सो सो सेटलाइट बेजने का रेकॉर्ड बना रहा है हमारा भारत दुनिया का वो कौन सा देश है जिसने अपने दम पर 5G टेक्नोलोजी विक्सित करके सबसे तेज रोल आउट किया है हमारा भारत साथियों भारत की उपलब्दी हर भारतिय की उपलब्दी है फिर देश सान में भारत दुनिया की ग्यारवे नंबर की इकोनोमी से पाटवे नंबर की इकोनोमी बन गया है और आप जानते हैं मुझे हर भारतिय के सामर्थ पर कितना जादा भरोसा है इसी भरोसे के दम पर मोधी ने एक गारंटी भी दी है मोधी के गारंटी के आप जानते हैं मोधी ने अपने तीसरे टम में मोधी ने अपने तीसरे टम में भारत को तीसरे नंबर की इकानामी बनाने की गारंटी दी है और मोधी की गारंटी यानि गारंटी पूरा होने की गारंटी हमारी सरकार लोगों के जीवन स्तर को सुधारने के लिए उनकी परेशानिया कम करने के लिए लगातार काम कर रही है हमने चार करोड से जानदा परिवारों को पक्का घर बना कर दिया है हमने दस करोड से जानदा परिवारों को नल से जलका कनेक्शन दिया हमने पचास करोड से जानदा लोगों को बैंकिंग सिस्टिम से जोड़ा है हमने पचास करोड से जानदा लोगों को पांच लाख रुपिय तक के मुप्त इलाज की सुविदा दी है गाव दियाद के लोगों को इलाज में दिक्कत ना हो इसके लिए हमने देड़ लाख से जानदा आईश्मान आरोग्य मंदिर बनवाए है साथियों आप मैंसे जो लोग पीते दिनों भारत गए वो जानते हैं कि आज भारत में कितनी तेजी से बढ़लाव आ रहा है आज भारत एक से बढ़कर एक आधुनिक एक्सप्रिस बे बना रहा है आज भारत एक से बढ़कर एक नए एरपोर्ट बनवा रहा है आज भारत एक से बढ़कर एक नए रिल्वेस्टेशन बनवा रहा है आज भारत की पहचान नए आइडियाच नए इनोवेशन्स की वज़े से बन रही है आज भारत की पहचान मेगा इंफ्रसेक्टर प्रोजेक्ट से बन रही है आज भारत की पहचान एक vibrant tourism destination की रुप में बन रही है आज भारत की पहचान एक बड़ी sports power की रुप में बन रही है और आपको सुनकर गर्व होता है जरूर होता होगा ! होता है ना! राथियों आप सभी भारत में आई डिजिटल कुरांती को जानते हैं डिजिटल इंडिया की प्रसुंसा पूरी दुनिया में हो रही है इसका अलाब UAE में बसे आप सभी साथियों के भी हो इसके लिए हम प्रयास कर रहे हैं हमने UAE के साथ अपने रूपे कार्ड स्पैक को शेर किया है इससे UAE को अपना डोमेस्टिक कार्ड सिस्टीम डेवलप करने में मदद मिली है और जानते हैं भारत के सहयोग से बने कार्ड सिस्टीम का UAE में ने क्या नाम रखा है UAE ने नाम रखा है जीवन कितना खुपसुरत नाम दिया है UAE ने साथ क्यों जल्द ही UAE में भी UPI शुरू होने वाला है इससे UAE और भारतिय एकाउंट्स के बीच seamless payment संभव हो पाएगी इससे आप भारत में अपने परिवार के लोगों को और आसानी से पैसे बेज पाएंगे साथियों भारत के बढ़ते हुए सामर्थने दुनिया को भी स्थाहित्व और समुरुद्धी की उम्मीद दी है दुनिया को लगा है कि भारत एक बरोसे मन ग्लोबल ओर्डर स्थापित करने में सक्रिय भूमी का निभा सकता मुझे खुशी है कि आज भारत और येई मिलकर दुनिया के इस भरोसे को मजबूत कर रहे हैं आप सभी ने भी देखा कि भारत ने एक बहुत ही सफल G20 सम्मेलन आयुदित किया है इसमें भी हमने येई को एक पार्टनर के रुपे आमंत्रित किया ऐसे प्रयासों से हमारी स्टाटेजिक पार्टनर सिप्पी नई बुलंदी की तरफ बढ़ रही है आज भारत को दुनिया एक विश्व बंधू के रुपे देख रहे हैं आज दुनिया के हर बड़े मंच पर भारत के आवाज सुनी जाती है कहीं भी संकट आता है तो सबसे पहले पहुंचने वाले देशों में भारत का भी नाम होता है आज का मजबुद भारत कदम कदम पर अपने लोगों के साथ खड़ा है बीते दर्स वर्सों में आपने देखा है कि जहां भी विदेशों में बसे भारतियों को समस्याई भारत सरकार ने तेजी से एक्शन लिया है युक्रेन, सुडान, यमन और दूसरे संकटों के दोरान फसे हजारों भारतियों को हम सुरक्षित निकाल कर भारत लाए दुनिया में बसे या दुनिया के अलग हिस्सों में काम कर रहे हैं भारतियों के मदद के लिए सरकार दिन, रात काम कर रही है साथियों, भारत और यही मिलकर 21 सदी का नया इत्यास लिख रहे हैं और इस इत्यास का बहुत बड़ा अधार आप सभी मेरे साथ ही है आप यहाँ जो मेहनत कर रहे हैं उससे भारत को भी उर्जा मिल रही है आप भारत और यही के विकास और दोस्ती को यूही मजबूत करते रहे इसी कामना के साथ इस भव्य स्वागत के लिए फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ बोले भारत माता की मेरे और आपके बीच में दूरी बहुत है इतलिए मैं आपके बीच में आपके दर्शन करने के लिए आने वाला हूँ लेकिन मेरी आपसे प्रांथना है कि आप जहां है वहीं बैठे रहोगे तो मुझे आपके दर्शन का सववाग्य अच्छा मिलेगा तो मेरी मदद करेंगे आप पक्का करेंगे भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद झाल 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 झाल